अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ने जा रहे हैं यूनिट नंबर फोर में कि हम साइंस की बुक्स को किस तरीके से Literature का रंग दे सकते हैं और Literature में इस्तेमाल कर सकते हैं और बच्चों को हम साइंस के कॉन्सेप्ट एक अमेजिंग तरीके से सिखा सकते हैं। उसके अंदर आज हम पढ़ने जा रहे हैं कि किस तरीके से Storybooks को एक एडवांटेज हासिल है आपकी इंफॉर्मेशन बेस्ड ट्रेड बुक्स के ऊपर और आपकी कंटेंट बेस्ड Textbooks के ऊपर जो कि साइंस की होती हैं। तो हम देखते हैं कि वो क्या एज हासिल है और ऐसा क्यों होता है। हमारे पास जो Storybooks होती हैं बच्चों की, डेफिनेटली उसके अंदर एक अमेजिंग करेक्टर होता है जो किसी ना किसी फॉर्म में बच्चों के साथ कनेक्ट हो जाता है, उनके एक्शंस के साथ, उनके ख्वाबों के साथ एक हीरो बन के इमर्ज होता है और फिर उसमें प्लॉट होती है, उसमें स्ट्रगल होती है, उसमें कोई एडवेंचर होता है, कोई एक्शन होता है और इस तरीके से बच्चे उस करेक्टर के साथ इमोशनली अटैच हो जाते हैं और वो उसे पढ़ना चाहते हैं, उसमें इन्वॉल्व हो जाते हैं। और उसके साथ क्या-क्या डेवलप होता है बच्चों के अंदर, जितनी इन्वॉल्वमेंट होगी डेफिनेटली वो इन्वॉल्वमेंट नतीजा है किस चीज़ का, दो अहम वर्ड्स का जो आप यहाँ देख रहे हैं। पहला है कंपैशन और दूसरा है एम्पैथी। आप बच्चों को उस कैरेक्टर से मोहब्बत होती है, उसके लिए केयर और उसके लिए फीलिंग्स जो हैं केयर की और मोहब्बत की उनके अंदर डेवलप होती हैं और एम्पैथी की फीलिंग डेवलप होती हैं। कैरेक्टर डेफिनेटली ऐसे डिज़ाइन किया जाता है कि वो बच्चों की नीड्स और उनकी कॉग्निटिव एबिलिटीज़ और उनकी इमोशनल एज के मुताबिक होता है, तो बच्चे उसे इमोशनली अटैच होकर समझने लग जाते हैं कि ये कैरेक्टर किन फीलिंग से गुजर रहा है। ये एक बहुत ही बड़ा एडवांटेज है Storybooks का, जो कि हम बच्चों को जब Nonfiction trade books introduce करवाते हैं या आपकी जो Textbooks होती हैं साइंस की वो लेके जाके उनको पढ़ाते हैं तो उनके अंदर ये चीज़ें मौजूद नहीं होती। क्या मौजूद नहीं होती? फीलिंग्स, एम्पैथी और सिंपैथी की और केयरिंग की वैल्यूज़ जो हैं उसके अंदर मौजूद नहीं होती। अब ट्रेड बुक्स के अंदर और हमारे पास जो Content-area बुक्स हैं, अब बच्चों को अमूमन उन किताबों को पढ़ने में बहुत ही ज़्यादा मुश्किलात पेश आती हैं। और मुश्किलात किस किस्म की पेश आ सकती हैं? उसके अंदर एक्सपोजिटरी टेक्स्ट मौजूद होता है जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ फैक्ट्स और फिगर्स होते हैं और सिंपल इन्फॉर्मेशन होती है, टेक्निकल नाम होते हैं, साइंटिफिक जॉर्गन्स मौजूद होते हैं। मोस्ट ऑफ द टाइम बच्चों को इन तमाम चीज़ों के बारे में पहले कोई मालूमात हासिल नहीं होती, उनका प्रायर नॉलेज नहीं होता, जिसकी वजह से बच्चे जब पहली दफ़ा इस किस्म के कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं तो डेफिनेटली वो एक नॉन इंटरेस्टिंग तरीके से आ, उनको प्रेजेंट किए जाते हैं। बच्चे एक तो उसे डिटैच होते हैं और प्रायर नॉलेज और वोकेबलरी ना होने की वजह से उनको मुश्किलात पेश आती हैं कि ये क्या टेक्स्ट है और ये क्या मुश्किल टर्म्स हैं। आ, उनका इंटरेस्ट डेफिनेटली कई दफ़ा लूज़ हो जाता है। या इस किस्म के हमारे पास साइंस की किताबों में टॉपिक्स होते हैं कि हर टॉपिक में हर बच्चा इंटरेस्टेड नहीं होता और कई दफ़ा बच्चे ऐसा टेक्स्ट पढ़ने के बाद कंफ्यूज हो जाते हैं। उसकी एक अहम वजह ये होती है कि किसी भी हाल में वो उस टेक्स्ट को अपने साथ रिलेट नहीं कर पाते और उन्हें समझ नहीं आ रहा होता कि हम ये इस कदर मुश्किल जॉर्गन और एक्सपोजिटरी लैंग्वेज क्यों सीख रहे हैं और इसका हमारी अपनी ज़िंदगी में क्या पर्पस है।
Storybooks क्या करती हैं कि आपके साइंस के कॉन्सेप्ट को एक फिक्टिशियस करेक्टर के अंदर जो है वो कन्वर्ट कर देती हैं और उसे एक ऐसे सिचुएशन में ले आती हैं जो कि रीडर से फेमिलियर होती है और उसकी एज के मुताबिक होती है, उसके इंटरेस्ट के मुताबिक होती है, उसकी ख्वाहिशात और उसकी कॉग्निटिव इमोशनल एबिलिटीज़ के मुताबिक होती है। बच्चे जब उस करेक्टर को आ, इस लेवल पे देखते हैं जहाँ पे वो कुछ कर रहा होता है और वो उनसे मैच होता है, उनके किसी डिज़ायर से, उनकी ख्वाहिशों से, उनके एडवेंचर से, तो डेफिनेटली उनका इंटरेस्ट उसके अंदर बढ़ जाता है। वो उसको ना सिर्फ कहानी को पूरा ख़त्म करते हैं, पूरा पढ़ते हैं एंड तक, बल्कि उसके बारे में क्रिटिकली सोचते भी हैं। क्रिटिकली सोचने के लिए ये बहुत ही ज़रूरी होता है कि कहानी इस तरीके से लिखी गई हो जिसके अंदर बच्चे प्रिडिक्ट कर सकें कि आगे क्या हो सकता है या क्या होने जा रहा है या क्या पॉसिबिलिटी है। आ, ये जो इम्पोर्टेंट कैरेक्टर है प्रिडिक्टेबिलिटी का, आ, ये बच्चों को पूरी कहानी पढ़ने में मदद देता है और उनकी जो मोटिवेशन है, उनका इंटरेस्ट है, उसको कायम रखता है। इस तरीके से बच्चे ना सिर्फ वोकैबुलरी सीखते हैं, साइंस के उस कॉन्सेप्ट को सीख लेते हैं, उसके साइंटिफिक जार्गन्स सीख लेते हैं, बल्कि वो पूरी कहानी पढ़ भी लेते हैं और उससे इमोशनली अटैच भी हो जाते हैं।